Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं Exercise 1G का, जो कि word problem से लिया गया है और ये rational numbers Class 8th की बुक R S Agarwal से है। ओके, तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। From a rope of 11 metre long, okay, एक रोप है और वो 11 मीटर लॉन्ग है, लंबी है। रोप मतलब रस्सी। ओके, टू पीसेस, दो भाग किए जा रहे हैं, पीसेस मतलब टुकड़े, दो टुकड़े किए जा रहे हैं ऑफ लेंथ्स इतना इतना metre, two whole three by five metre and three whole three upon ten metre. इन ये दो तरह क्या है, दो टुकड़े किए गए हैं उस रोप के। आर कट ऑफ मतलब वही काटे गए हैं। What is the length of the remaining rope, तो जो बची हुई रोप है, यदि हम ये दो लेंथ काट लें तो जो बची हुई रोप है वो कितना उसका लेंथ होगा ये बताना है। तो ये सिंपल एडिशन प्रॉब्लम है, मतलब एडिशन और सब्ट्रैक्शन का यूज करके इसमें बनाया गया है। तो क्या करेंगे हम 11 मीटर में से यदि क्या करें, इन दोनों लेंथ को घटा दें, दोनों लेंथ का सम घटा दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो सिंपल यही करना है आपको। तो हम लिख देंगे यहाँ पे कि length of length of length of the remaining remaining rope is equal to 11 minus 11 में से क्या करना है, माइनस करना है, ब्रैकेट में ऐड कर देते हैं two whole three upon five plus three whole three upon ten. Okay, अब इन दोनों का सम हम निकालेंगे तो पहले इनको क्या करेंगे, देखिए इन ये दोनों जो दिए गए हैं फ्रैक्शंस, ये एक्चुअली मिक्स्ड फ्रैक्शंस हैं। तो जब भी मिक्स्ड फ्रैक्शन दिया रहता है तो पहले उसको इम्प्रॉपर में हम इम्प्रॉपर में चेंज कर लेते हैं। तो 11 माइनस इसको करते हैं इम्प्रॉपर में, तो फाइव टू जा टेन और टेन में ये ऐड कर देंगे। यहाँ पे मल्टीप्लाई करना होता है और ऊपर जाकर के ऐड कर देना होता है। तो फाइव टू जा ten, ten three thirteen, thirteen upon five plus यहाँ भी करिए वही काम, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन थ्री जा थर्टी, थर्टी और थर्टी और थ्री थर्टी थ्री, तो यहाँ हो जाएगा थर्टी थ्री अपान टेन। तो पहले हम ब्रैकेट के अंदर वाला सॉल्व करेंगे, फिर इलेवन में से माइनस कर देंगे। यहाँ पर एक और बात बताना आपको चाहूँगा कि ये जो था यहाँ पे two whole three by five या फिर three whole three upon ten, ये दोनों मिक्स्ड फ्रैक्शंस हैं और इनको हमने कन्वर्ट किया है इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस में। इसका मतलब ये हुआ कि improper fractions actually mixed fraction ही होते हैं। जैसे कि आप लोग कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि बहुत लोग मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं, कभी-कभी डाउट क्रिएट करते हैं।
कि सर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का आपने नहीं बताया रिप्रेजेंटेशन ऑफ rational numbers के एक वीडियो में, तो मतलब यही रीज़न होता है क्योंकि उन्हें पता नहीं होता कि mixed fraction actually improper fraction ही होते हैं। चलिए यहाँ पर माइनस करते हैं, तो 11 माइनस यहाँ पर ले लीजिए LCM, तो ये हो जाएगा 10 और 5 से डिवाइड करेंगे 10 में 2 आएगा और 2 13 जा 26 प्लस 10 से डिवाइड करेंगे 1 आएगा और 1 3 जा 33 ही रहेगा। अब इसको हम थोड़ा आगे बढ़ाएं तो ये हो जाएगा इलेवन, सॉरी इलेवन माइनस, यहाँ पर ऐड कर देते हैं तो 26 में जो 6 और 3 हो जाएगा 9 और 3 2 हो जाएगा 5, 59 अपॉन 10। अब देखिए यहाँ पर भी एक और फास्ट तरीका बताया आपको। आप क्या करो कि यहाँ से 10 से मल्टीप्लाई कर दो 11 में और माइनस यहाँ कर दो, माइनस कर दो 59 में से, तब भी हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से 10 से मल्टीप्लाई करेंगे 11 में तो ये हो जाएगा 110 माइनस ये तो है ही 59 अपान 10। ऐसे भी कर सकते हैं जैसे मैंने ऊपर किया था यहाँ पर मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते समय, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो क्या आएगा, इज इक्वल टू यहाँ से 110 में से 59 माइनस कर दीजिए तो मिलेगा हमें forty one and fifty one, fifty one upon ten. तो इसको हम बदल देंगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में, तो 10 से डिवाइड करेंगे, 10 5 जा 50, 5 पर जाएगा और 5 होल एक रिमाइंडर बचेगा 1 अपान टेन। तो ये हुआ इतना मीटर जो है क्या हुआ, रिमेनिंग रोप का लेंथ है। Thank you so much for watching.